नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Mission Gyan के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और अपन पढ़ रहे थे Percentage, आज अपन पढ़ेंगे पार्ट 11। और आज हम क्या देखेंगे भाई साहब, कल अपन ने टैक्स बेस्ड क्वेश्चंस किए थे, पॉपुलेशन बेस्ड क्वेश्चंस किए थे, और आज हम करेंगे भाई साहब कमीशन बेस्ड क्वेश्चन। आपके केवल दो या तीन टाइप और बचे हैं, कमीशन, इलेक्शन एंड then आपका आपका वेन डायग्राम। उसके बाद आपकी Percentage क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। और मैंने तबीयत के साथ आपको पढ़ाई है, मतलब जितने लैंग्वेज बन सकती है ना उतना मैंने आपको पढ़ाने की कोशिश करी है, और उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो भाई साहब आपको क्या करना है, लास्ट तक देखना है, क्योंकि मैं गारंटी दे रहा हूँ भाई साहब इसके बाहर कमीशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। शुरू से लेकर लास्ट तक अगर आपने देख लिया वीडियो तो भाई आपको किसी से घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखो आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन। भाई साहब आपसे बोल रहे हैं कि एक सेल्समैन है भैया, ठीक है, कौन है भैया, सेल्समैन है, को कुल बिक्री का 12% कमीशन मिलता है, बहुत अच्छी बात है, तथा 15,000 से ज़्यादा की सेल्स पर 1% का बोनस भी मिल जाता है उसको, बहुत अच्छी बात है। यदि सेल्समैन की कुल आय 7,650 रुपये हो तो आपसे पूछ रहा है उसकी टोटल सेल कितनी है। देखो ध्यान से एक चीज़ समझना, कमीशन क्या होता है सबसे पहले समझना कि मैंने, मैं जैसे कोई सेल्समैन हूँ, मैंने 10,000 की कोई सेल करी तो मुझे क्या होगा, उस पर कुछ परसेंट मिलता है, उसको बोलते हैं अपन कमीशन, वो मेरी क्या होती है, इनकम होती है। अब क्या हो रहा है भाई साहब, आपको टारगेट सेट किया जाता है ना कि भाई अगर आपने दस हज़ार रुपये सेल कर दी या उससे ज़्यादा सेल कर दी ना तो मैं आपको बोनस भी दूंगा, लालच दिया जाता है, उस लालच को बोलते हैं भाई साहब बोनस। ठीक है, बात समझ गए क्या आप? बोलो सर एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मुझे बताओ, मेरे को कमीशन मिल रहा है दस परसेंट, अगर मैं एक परसेंट बोनस और कमा रहा हूँ तो भाई वो क्या हो जाएगी, मेरी अर्निंग ही तो होगी। दस परसेंट तो मुझे मिल ही रहा था, अब एक परसेंट जो बोनस है वो भी क्या है, मेरी इनकम है। तो भाई साहब ध्यान रखना, जो सेल्समैन होगा तो उसकी इनकम कौन कौन सी होती है, एक तो जो उसका कमीशन मिल रहा है जो फिक्स है, और वो जो बोनस मिल रहा है वो भी उसकी क्या है, इनकम है। टोटल बिक्री क्या होती है भैया, जैसे उसने टोटल जो सेल्स करी है ना वो कंपनी के लिए करता है। टोटल सेल्स क्या होती है हमेशा कंपनी के लिए, कि भाई साहब उसने सात हज़ार की सेल करी, सत्तर हज़ार की सेल करी, वो कंपनी की सेल होता है, उसमें से उसका जो कमीशन होता है, जो बोनस, बोनस होता है, वो उसकी क्या होती है, इनकम होती है। बात क्लियर है क्या? ये कहानी होती है किसकी, ये फंडा है भाई साहब कमीशन का और किसका, आप लोगों के साथ सेल्स का। बात क्लियर? चलिए साहब अब क्वेश्चन को सॉल्व करने की क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। क्वेश्चन ने क्या बोल रहा है भैया, एक सेल्समैन को टोटल बिक्री का ट्वेल्व परसेंट कमीशन मिल रहा है, यानी ट्वेल्व परसेंट क्या मिल रहा है उसको कमीशन, या उसका फिक्स हो गया है भैया तेरे को बारह परसेंट तो मिलेगा ही मिलेगा। अब उसने कंडीशन रख दी कि भाई साहब अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा की सेल्स कर रहे हो, यानी अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा की सेल्स कर रहे हो ना, तो भैया आपको क्या मिल रहा है, भैया आपको वो दे रहा है वो एक परसेंट का बोनस दे रहा है। मुझे एक चीज़ समझाना भाई साहब, बस एक छोटी सी चीज़ मुझे समझा देना प्यारे बालक बालिकाओं, अगर वो पंद्रह हज़ार तक की सेल कर रहा है अगर वो पंद्रह हज़ार तक की सेल कर रहा है तो भैया उसको कितना मिल रहा है? आप बोलोगे सर उसको पंद्रह हज़ार की सेल करने पर कितना मिल रहा है? आप बोलोगे सर बारह परसेंट मिल रहा है। मैंने कहा एकदम बढ़िया बात है, कोई दिक्कत नहीं है, कितना मिल रहा है? बारह परसेंट मिल रहा है। लेकिन जैसे ही वो पंद्रह हज़ार प्लस की सेल करता है तो भैया उसको कितना मिल जाता है? एक परसेंट बोनस ज़्यादा मिलता है क्या? बोले सर एकदम बढ़िया। अब क्या आप ये बता सकते हो कि भाई साहब उसने पंद्रह हज़ार से ज़्यादा कितने की सेल करी? हो सकता है सोलह करे, सत्रह करे, अट्ठारह करे, बीस करे, लाख करे, नहीं बता सकते। तो भाई हम इस क्वेश्चन को कहाँ शिफ्ट करेंगे टोटल को पंद्रह हज़ार पर। हम मान के चल रहे हैं कि भाई साहब उसने पंद्रह हज़ार की सेल करी है और उसको एक परसेंट का क्या मिल रहा है? बोनस मिल रहा है। अब मुझे एक चीज़ बताओ कि पंद्रह हज़ार का जो एक परसेंट होता है वो कितना होता है? पंद्रह हज़ार का जो एक परसेंट होता है वो कितना होता है? फटाफट से बताओ मुझे। आप फटाफट से बोलोगे सर पंद्रह हज़ार का जो एक परसेंट होता है वो डेढ़ सौ रुपये होता है। हाँ या ना? डेढ़ सौ रुपया देगा? हाँ या ना? बोलो ना, हेरा फेरी। पंद्रह हज़ार का एक परसेंट कितना है भाई साहब? पंद्रह हज़ार का एक परसेंट कितना है? आप फटाफट से बोलो सर डेढ़ सौ रुपये। कितने रुपए है? डेढ़ सौ रुपये। ये डेढ़ सौ रुपये क्या मिल रहा है भैया? उसको बोनस मिल रहा है। ये डेढ़ सौ रुपये क्या मिल रहा है भैया? उसको बोनस मिल रहा है। तो मुझे बताना, एक चीज़ समझाना, उसका जो बोनस हो गया, बोनस कितना मिल गया? आप बोलो सर बोनस मिल गया उसको डेढ़ सौ रुपया। कितना मिल गया भैया? डेढ़ सौ रुपया। ये जो बोनस है, क्या ये इसकी इनकम है या नहीं? मैंने अभी समझाया था ना, बोनस और कमीशन दोनों किसकी इनकम होती है? जो सेल्समैन होता है उसकी इनकम होती है। तो मुझे इतना समझाओ कि भाई साहब सेल्समैन की जो टोटल इनकम है वो अभी तक कितनी है? सात हजार छह सौ पचास। लेकिन उसको बोनस मिल गया एक सौ पचास रुपये। मान लो मेरी जो इनकम है वो आठ हज़ार रुपये, मेरे को एक हज़ार रुपये बोनस मिल जाता है। अब मेरी इनकम कितनी हो जाएगी? आप फटाफट से क्या करोगे, आठ हज़ार प्लस एक हज़ार कितने हो गए? नौ हज़ार। यानी मैं बोल सकता हूँ उसकी जो अब इनकम हो गई कितनी हो गई? आप बोलो सर सात हज़ार छः सौ पचास में कितना ऐड कर दिया, एक सौ पचास ऐड कर दिया, यानी कितना हो गया? आप बोलो सर अठहत्तर सौ रुपये। ये उसकी क्या हो गई, इनकम हो गई। अब ध्यान से देखना, ग्यारह परसेंट उसे मिल रहा था, एक परसेंट और मिल गया, यानी ओवरऑल उसको कितना मिल रहा है, तेरह परसेंट मिल रहा है। इस थर्टीन परसेंट की वैल्यू कितनी है? आप बोलोगे सर सात हज़ार आठ सौ है, तो मैं वन परसेंट की वैल्यू निकाल सकता हूँ क्या? बोले सर बिल्कुल निकाल सकते हो। कितनी आ जाएगी? आप बोलो सर छः सौ आ जाएगी। और आपसे पूछा टोटल बिक्री, टोटल बिक्री हमेशा कितनी होती है? हंड्रेड परसेंट होती है भैया। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? आप फटाफट से बोलोगे सर साठ हज़ार, यानी उसने टोटल कितने की सेल करी, साठ हज़ार रुपये की सेल करी है भाई साहब, तब जाके उसको कितने रुपये मिल रहे हैं, अठहत्तर सौ रुपये मिल रहे हैं। तो कंपनी यही तो करती हैं, आपसे काम इतना ज़्यादा करवाएंगे और आपको अमाउंट कितना देती हैं, ज़रा सा। समझ गए ना कहानी? यानी आपको इस तरह का क्वेश्चन नजर आएगा तो निपटा दोगे, एक्स और वाई मान के करोगे भाई, करते रहना, कोई उसमें समझदारी वाली बात नहीं है। मैं हमेशा बोलता हूँ अपने को स्ट्रांग बनाओ, कंसेप्चुअल अपने आप को ऐसा तैयार करो भाई, क्वेश्चन देखे समझ में आए कि भाई ये क्वेश्चन है, ये टाइप है, इसको उड़ा दो। सारे चीज़ें मैंने आपकी टाइप वाइज लिखी है भाई साहब, मतलब सजा के दिया है आपको, केवल पहनना है यार। चलो क्लियर है ना, इस टाइप का क्वेश्चन कर दोगे तो सब बिल्कुल कर देंगे। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं एक और ऐसा, जिससे आपकी चीज़ें एकदम और क्लियर हो जाएंगी। राहुल भाई साहब हैं, बहुत प्यारा सा लड़का है राहुल। कुल बिक्री पर सेवन परसेंट कमीशन लेता है, बहुत अच्छी बात है। बीस हज़ार से ज़्यादा की बिक्री पर तीन परसेंट बोनस लेता है। यदि उसकी कुल आय सात हज़ार चार सौ रुपये तो कुल बिक्री ज्ञात करो। अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई हम इस क्वेश्चन को विदाउट पेन विदाउट पेपर कर सकते हैं, तो आप बोलो सर ये क्या मजाक है। मैंने कहा कोई मजाक नहीं भाई, करेंगे। देखो ना साहब, तीन परसेंट निकालो सबसे बीस हजार का, बीस हजार का तीन परसेंट कितना हो जाएगा? आप बोलो सर छह सौ रुपये। ये छह सौ रुपये उसको बोनस हो रहे हैं, बोलो सर बोनस हो रहे हैं, उसको मिल कितने रहते हैं? सात हजार चार सौ, छह सौ रुपये बोनस मिल जाएंगे, यानी कितने हो गए? आठ हजार रुपये। अब उसकी इनकम कितनी है? आठ हजार रुपये। अब देखो उसको पहले सात परसेंट कमीशन मिल रहा था, अब तीस परसेंट, तीन परसेंट बोनस भी मिल जाएगा, यानी ओवरऑल कितना हो जाएगा? दस परसेंट। दस परसेंट की वैल्यू कितनी है? आठ हज़ार। टोटल बिक्री कितनी होती है? हंड्रेड परसेंट, यानी कितनी हो जाएगी? अस्सी हज़ार। आंसर आ गया। इतना सा ही तो करना था भाई साहब, कुछ भी नहीं करना था। देखो ध्यान से, आपको जब मैंने चीज़ें समझा दी तो भैया आप जल्दी जल्दी करना है। सेवन परसेंट उसको मिल रहा था भैया पहले, ठीक है, अब कितना भैया? तीन परसेंट उसको बोनस मिल रहा है। ध्यान दो, टोटल मिला के कितना हो गया सर? दस परसेंट हो गया, ठीक है। ये उसकी इनकम है क्या नहीं है? बोले सर बिल्कुल इनकम है दस परसेंट। मुझे बताओ भाई साहब कि अगर आपसे बात कर रहा है तीन परसेंट किसकी, बीस हज़ार का तीन परसेंट उसको बोनस मिल रहा है, तो बीस हज़ार का तीन परसेंट आप इजीली निकाल सकते हो, यानी कितने रुपए? आप बोले सर छः सौ रुपये उसको मिल जाएंगे। पहले उसको सात हज़ार चार सौ मिल रहे थे, अब छः सौ रुपये और मिल जाएंगे, यानी उसकी टोटल इनकम कितनी होगी सर? आप बोलो सर आठ हज़ार हो गई। ये टोटल इनकम कितनी है भैया उसकी? दस परसेंट के बराबर है ना, तो टेन परसेंट की वैल्यू कितनी होगी? आप बोलो सर एट थाउजेंड हो गई भैया। आपसे पूछा हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो हंड्रेड इधर टेन से मल्टीप्लाई, इधर टेन से मल्टीप्लाई, कितना हो जाएगा? अस्सी हज़ार। यानी वो अस्सी हज़ार रुपये का सामान बेच रहा है, तब जाके उसको कितने रुपए मिल रहे हैं भैया? आठ हज़ार रुपये मिल रहे हैं। समझ पा रहे हो कहानी? दस परसेंट आपकी सैलरी है टोटल आपकी बिक्री की, सेल्स की। क्लियर कहानी? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर। मैंने कहा अब ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे तो उड़ा दोगे क्या? बोले सर बिल्कुल उड़ाएंगे। मैंने कहा ये लो साहब, अगला क्वेश्चन आपके सामने वापस से हाजिर है। क्वेश्चन भाई साहब आपसे बोल रहे हैं राहुल की आय दो लाख रुपए बढ़ जाती है, लेकिन आय पर जो कर लगता था वह घटकर पच्चीस परसेंट से बीस परसेंट हो जाता है, वह दोनों अवस्थाओं में समान कर देता है, बढ़ी हुई आय कितनी है? एक बार आप फटाफट से इसका आंसर देने की कोशिश करो कि भैया इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। खुद से ट्राई करो, आंसर आपके सामने हाजिर हो जाएगा। देखो एक बार आपको बोल रखा है राहुल की आय दो लाख रुपए से बढ़ जाती है, हमें नहीं मालूम कि उसकी इनकम थी कितनी, हमने मान ली पहले इनकम कितनी थी, एक्स थी, ठीक है, अब कितनी इनकम है और सर वाई है, ठीक है, दोनों जगह चेंज होगी, दो लाख से बढ़ रही है, यानी पहले कुछ भी रही होगी, अब कुछ ना कुछ बढ़ के आएगी, तो एक को एक्स मान लिया, एक को वाई मान लिया, एक्स और वाई की दुनिया में आपको वापस ले गए। चलिए साहब, अब आपको बोल रखा है कि टैक्स जो है ना वो सेम लगता है, पहले जो टैक्स लग रहा था वो भी अब लग रहा है, यानी टैक्स में कोई चेंज नहीं हो रहा, और वो टैक्स घटकर कितना हो रहा है, पहले उसका 25% टैक्स लग रहा था, पहले कितना लग रहा था, 25% टैक्स लग रहा था, अब कितना लग रहा है भैया, 20% टैक्स लग रहा है। तो देखो तभी पॉसिबल है ना कि अगर उसकी सैलरी बढ़ी, टैक्स पहले भी उतना लग रहा था अभी भी उतना लग रहा है, यानी टैक्स क्या होना चाहिए, अब कम होना चाहिए, रेट उसकी कम होनी चाहिए, तो तभी पॉसिबल है ना, उसके अलावा पॉसिबिलिटीज तो है ही नहीं। तो भैया आप बोल सकते हो कि जो टैक्स है वो कितना हो गया भैया, पच्चीस परसेंट से घटकर कितना हो गया, बीस परसेंट हो गया। और ये जो दोनों टैक्स है ना, पहले एक्स रुपये पर पच्चीस परसेंट का टैक्स लगता था, अब वाई रुपये पर बीस परसेंट का टैक्स लगता है, ये दोनों के दोनों टैक्स क्या है आपके बराबर हैं। क्यों बराबर हैं कि भाई उसने चीख चीख के बोला है कि भैया आपका जो टैक्स है वो दोनों ही कंडीशन में क्या है, सेम है, चीख चीख के वो चिल्ला रहा है। तो भैया अब तो क्वेश्चन खत्म हो गया। देखो ये क्वेश्चन डरावने होते हैं, है कुछ नहीं इस क्वेश्चन के अंदर, परसेंट से परसेंट क्या हो गया भैया, कैंसिल आउट हो गया। बोले सर बहुत अच्छा किया। मैंने कहा और क्या जा रहा है, बोले सर इधर जा रहा है किससे, पांच बार, इधर कितनी बार, चार बार।
तो देखो इधर कितना आ गया फाइव एक्स, इधर कितना आ गया भाई साहब, आप बोलोगे सर फोर वाई, तो बताओ एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर एक्स की वैल्यू कितनी आ गई चार, और वाई की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर वाई की वैल्यू कितनी आ गई पाँच। ठीक है, अब देखो हमारे अकॉर्डिंग कितनी बढ़ रही है सर, वन यूनिट बढ़ रही है, और वन यूनिट की वैल्यू कितनी है, टू लैक्स रुपीज़ है भैया। तो उसकी सैलरी कितनी हो गई भाई साहब, आपसे पूछ रहा है बढ़ी हुई है यानी बढ़ने के बाद इनकम कितनी है, बताओ बढ़ने के बाद इनकम कितनी है, पाँच यूनिट है, एक यूनिट की वैल्यू दो लाख है, तो पाँच यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई दस लाख। भैया पैसे वाली पार्टी है राहुल, है दस लाख रुपए उसकी इनकम है भैया, टच करके आ जाओ ऑप्शन नंबर एक की तरफ। बात क्लियर है क्या? ऐसे क्वेश्चन आएंगे निपटा दोगे? बोले सर एकदम निपटा देंगे, ये भी कोई पूछने की बात है क्या? मैंने कहा पूछना तो पड़ता है भैया, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है। एक और क्वेश्चन आपके सामने आ गया कि राहुल की आय छह लाख रुपए से बढ़ जाती है तो कर की रेट यानी आपकी टैक्स की रेट 18% से घटकर 15% हो जाती है। दोनों अवस्था में 25% आय कर मुक्त है तथा वह दोनों अवस्था में समान कर देता है, तो वर्तमान आय ज्ञात करो। करो भैया इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करो, आप खुद से ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। जल्दी से आंसर देके बताइए फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। खुद से आपको ट्राई करना है क्वेश्चन, जब मैं बोलूँ ना क्वेश्चन खुद से ट्राई करो, वीडियो को पॉज कर दिया करो उसी टाइम और मजा लिया करो क्लास का। ठीक है, चलिए साहब सबसे पहले देखते हैं राहुल। ओ भैया राहुल की आय कितनी है, छह लाख रुपए बढ़ रही है इस बार तो, पहले से भी ज्यादा। हमें नहीं मालूम उसकी इनकम कितनी है भैया, हम तो मानेंगे एक्स और हम मानेंगे वाई, हमें तो नहीं पता कितनी है भैया इनकम। रेट कितनी है, 18% थी पहले, पहले कितनी था टैक्स की रेट 18% थी, अब कितनी हो रही है टैक्स की रेट 25 पर, आ, कितनी 15%, अब कितनी हो रही है 15% हो रही है। बोले सर एकदम बढ़िया। अब उसने क्या बोल रखा है, दोनों अवस्था में 25% जो आपका टैक्स है वो जो इनकम है वो टैक्स फ्री है, यानी 25% क्या है उसकी इनकम टैक्स फ्री है दोनों ही कंडीशन में। बोल सकता हूँ भैया इस कंडीशन में भी आपकी टैक्स फ्री है और आपकी इस कंडीशन में भी कितनी है भैया टैक्स फ्री है। आप लोग सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। अब जब दोनों ही कंडीशन में टैक्स फ्री है भाई साहब, तो ये तो पागल बनाने वाली बात थी, ये तो क्या थी भाई साहब पागल बनाने वाली बात थी, ये तो कट जाएंगे। ये तो आपको केवल क्वेश्चन में आपको घुमा रहा था कि भाई घूम जाओ, लेकिन हम तो समझदार प्राणी है भाई, हम क्यों घूमेंगे। तो भैया ये तो पागल बना रहा था, बन गए भैया पागल। चलो हटाओ, अब हमारे पास क्या बन गया एक्स का 18%, ठीक है, इज इक्वल टू कितना हो गया वाई का 15%। इज इक्वल टू क्यों किया भैया, इसलिए किया दादाओं क्योंकि यहाँ पर जो वैल्यू है उसने साफ साफ बोल रखा है दोनों कंडीशन में वो क्या दे रहा है, सेम टैक्स दे रहा है। वह सेम टैक्स तो तभी होगा ना। चलो अब ये क्वेश्चन क्या बन गया, इसके छोटा भाई जैसा, जैसा अपन ने पहले किया था। तो उसने क्या किया, यहाँ पे आपको घुमाने के लिए एक लाइन एक्स्ट्रा ऐड कर दी, हम घूम जाते तो भैया घूम जाते, लेकिन हम घूमेंगे नहीं। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से, देखो कि क्या आंसर आ रहा है। अब डायरेक्ट सॉल्व करते हैं, यहाँ पे कितना आ जाएगा, आप बोलो सर इधर आ जाएगा भैया एक्स की वैल्यू देखो इधर कितनी आ जाएगी फाइव, ठीक है, काट दें क्या, बोले सर काट दो, और वाई की वैल्यू कितनी आएगी सर छः आ जाएगी। अब उसने बोल रखा है कितना इंक्रीज हो रहा था, बोले हमारे अकॉर्डिंग तो वन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सिक्स लाख। क्वेश्चन ने क्या पूछा भैया वो देखो ध्यान से, क्वेश्चन पूछ रहा है तो वर्तमान इनकम कितनी हो सर? छः लाख है। बोलो छः का छः यूनिट है तो एक यूनिट की वैल्यू छः है तो छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी? थर्टी सिक्स लाख। भैया उसकी सैलरी देखो, राहुल की बहुत तगड़ी सैलरी है, छत्तीस लाख रुपए कमा रहा है छोरा। Option number is the correct answer. समझ गए क्या कहानी? आप बोलोगे सर एकदम समझ गए, किसी तरह का कोई डाउट मन में नहीं है। मैंने कहा डाउट नहीं रखना है आज के बाद। मैंने बोला ना एक एक मतलब वीडियो के अंदर मैं आपका एक एक टाइप खत्म करता जा रहा हूँ कि भाई उसके बाद आपको कहीं और किसी और देखने की जरूरत ना पड़े, बस बुक लो, क्वेश्चन लगाओ, ठीक है। चलिए सब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन आपसे बोल रखा है कि एक कंपनी अपने विक्रेता को कुल बिक्री पर नाइन परसेंट कमीशन देती है। ओके, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, क्या करूं मैं, है? तथा दस हजार से ज़्यादा बिक्री पर एक परसेंट बोनस देती है। यदि सेल्समैन अपनी कुल बिक्री में से कमाई घटाकर शेष पैंतालीस हज़ार सौ रुपये कंपनी में जमा करा देता है तो उसकी कुल बिक्री आपसे पूछ रहा है, कुल बिक्री क्या होगी। देखो साहब एक चीज़ समझना, इससे पहले भी अपन ने ऐसा क्वेश्चन सॉल्व किया था और अब भी अपन ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। वहाँ और इसमें एक छोटा सा डिफरेंस है, बताता हूँ। देखो क्या, आपको भावनाओं में नहीं बहना है। एक चीज़ समझना, वो लास्ट में जिससे पहले वाला अपन ने जो क्वेश्चन किया था ना, उसके अंदर क्या था, उसकी इनकम दे रखी थी कि भाई उसकी इनकम इतनी है। अब ये क्या दे रखा है कि वो पैंतालीस हज़ार सौ रुपये कंपनी में जमा कराने जा रहा है। दोनों में फर्क है, यानी उसने जितनी भी दिन भर का जितनी भागदौड़ करी तो उसको पैंतालीस हज़ार सौ रुपये मिले तो उनको लेके कंपनी में जमा कराने जा रहा है। ये उस सेल्समैन की इनकम नहीं है। इस बात को अपने माइंड के अंदर एकदम फिट करके रखना कि भाई ये इनकम नहीं है, ये उसने जितना कमाया था पूरे दिन में, जितना उसने कलेक्शन किया उस सबको बैग में भरकर, बोरे में भरकर कंपनी में वापस जमा कराने जा रहा है। बात क्लियर है क्या इतनी? तो सर एकदम क्लियर है। अब क्वेश्चन पर आते हैं, देखो ध्यान से। एक विक्रेता को कुल बिक्री पर नाइन परसेंट कमीशन मिलता है। दस हजार तक की सेल पर, दस हजार तक की सेल पर उसको कितना मिल रहा है? बोले सर नौ परसेंट मिल रहा है। और दस हजार से ज़्यादा की सेल कर रहा है तो भैया उसको एक परसेंट क्या मिल रहा है? एक परसेंट क्या मिल रहा है भैया? उसको बोनस मिल रहा है। उसको एक परसेंट कितना मिल रहा है? बोनस मिल रहा है। तो मुझे बताओ एक बार कि यहाँ तक उसको कितना मिल रहा है। इसको कलर चेंज करते हैं ना एक बार, व्हाइट व्हाइट थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, है ना। ये लो साहब, कलर की दुनिया चेंज हो। ये लो साहब, इसको मिल रहा है नौ परसेंट। कब? बोले सर दस हज़ार तक। जैसी दस हज़ार से ज़्यादा की सेल्स करता है तो उसको एक परसेंट बोनस मिलेगा। एक परसेंट बोनस मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बोले सर बिल्कुल मिलेगा। तो दस हज़ार का एक परसेंट फटाफट से निकाल दो, कितना होता है? तो सर दस हज़ार का एक परसेंट कितना हो गया? आप फटाफट से बोलोगे सर इसका एक परसेंट हो गया सौ रुपये। यानी सौ रुपये उसको क्या मिल गए, उसकी जेब में जाएंगे क्या? किसकी जेब में? जो सेल्समैन है उसकी जेब में। बोले सर एकदम बढ़िया। अब मुझे सिर्फ इतना बताना कि नौ परसेंट और एक परसेंट यानी दस परसेंट तो उसने क्या कर दिया, दस परसेंट क्या है भैया, दस परसेंट उस सेल्समैन की क्या है, इनकम है। बोले सर एकदम बढ़िया। लेकिन ध्यान रखना यहाँ जो वैल्यू है ये आपकी सेल्समैन की इनकम नहीं है, अभी अभी समझाया था। ये क्या है, जितना कलेक्शन किया है उसको उठा के वो क्या लेके जा रहा है, बैंक में लेके जा रहा है। तो यानी उसकी सेल्स है, ये कितनी है, सेल्स है। मुझे एक चीज बताओ कि टोटल परसेंटेज कितनी होती है, सौ परसेंटेज। अगर सौ परसेंट में से दस परसेंट उसकी इनकम है किसकी, सेल्समैन की, तो बाकी का बच्चा नब्बे परसेंट ही तो सेल्स है। बोले सर बिल्कुल ये नब्बे परसेंट ही क्या है, सेल्स है। यानी इस नब्बे परसेंट की वैल्यू पैंतालीस हजार सौ है क्या? नहीं नहीं, सुनना इस बार ध्यान से।
वो जा रहा था भाई साहब पैंतालीस हजार सौ रुपये जमा कराने, लेकिन जैसे ही उसको पता लगा कि भाई सौ रुपये मेरा बोनस है, उसने क्या किया, जो पैंतालीस हजार रुपये में जमा पैंतालीस हजार सौ रुपये जमा कराने जा रहा था ना, उसमें से ही उसने सौ रुपये अपनी जेब में रख लिए। बोले मैं आपसे क्यों मांगू मैनेजर साहब, मैंने वो सौ रुपये अपनी जेब में वहीं से रख लिए। यानी उसने जो कंपनी में जमा कराए वो कितने जमा कराए कि भाई साहब पैंतालीस हज़ार सौ पहले जमा करा था, लेकिन जैसे उसको पता लगा कि भाई मुझे सौ रुपये का बोनस भी मिल रहा है, तो सौ रुपये उसने अपने जेब में रख लिए। यानी उसने कंपनी में केवल केवल कितने रुपए जमा कराए, आप फटाफट से बोलोगे सर पैंतालीस हज़ार रुपये जमा कराए। कितने रुपये जमा कराए सर, पैंतालीस हज़ार रुपये जमा कराए। और अब आपसे पूछा है टोटल सेल्स, टोटल सेल्स हमेशा कितनी होगी भैया, हंड्रेड परसेंट होगी। नाइन्टी परसेंट की वैल्यू आपके सामने दे रखी है पैंतालीस हज़ार, क्या अपन हंड्रेड परसेंट की वैल्यू नहीं निकाल सकते? बोले सर आराम से निकाल सकते हैं। तो मैंने कहा तैयार हो जा भैया, निकालो। एक जीरो से एक जीरो, यानी नौ से कितनी बार गया सर, पाँच सौ बार, यानी एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई पाँच सौ, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी भैया, दो बार यहाँ किससे मल्टीप्लाई कर दो, दो जीरो चिपका दो, पचास हज़ार। यानी टोटल जो सेल्स थी वो कितनी थी, पचास हज़ार। ये क्वेश्चन का आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी। ये लो साहब, खेल खत्म। समझ गए ना? तो इन दोनों जो क्वेश्चंस थे उसमें जो डिफरेंस है वो क्या है मैंने आपको बता दिया, बहुत अच्छे से समझाया है। इससे अच्छा, इससे शानदार, इससे जानदार आपको कहीं नहीं मिलने वाला। बहुत मेहनत लगती है भैया। चलो आगे बढ़ जाएं, एक और क्वेश्चन ले लें ऐसा। बोले साहब बिल्कुल एक और क्वेश्चन ले लो। मैंने कहा हेलो साहब आ जाओ, एक और क्वेश्चन आ गया आपके सामने। क्वेश्चन आपसे बोल रखा है कि एक कंपनी अपने सेल्समैन को कुल बिक्री का नाइन परसेंट कमीशन देती है और दो हज़ार बीस हज़ार से ज़्यादा बिक्री पर एक परसेंट बोनस देती है। सेल्समैन अपना कमीशन काटने के बाद तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये कंपनी में जमा कराता है, तो सेल्समैन द्वारा की गई कुल बिक्री ज्ञात करो। अब आपको भैया ये क्वेश्चन खुद से सॉल्व करना है, एक बार खुद से ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की, भैया ये क्वेश्चन हमसे होगा कि नहीं होगा। क्वेश्चन की भावनाएं समझो। सबसे पहले क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन भैया ये कह रहे हैं आपसे कि भाई एक कंपनी अपने सेल्समैन को नौ परसेंट कमीशन देती है और बीस हज़ार से ज़्यादा बिक्री पर एक परसेंट कमीशन, यानी बीस हज़ार तक, इस ट्वेंटी थाउजेंड तक कितना कमीशन दे रही है भैया, इस बीस हज़ार तक कितना कमीशन दे रही है? बोले सर नौ परसेंट दे रही है। मैंने कहा एकदम बढ़िया। जैसे ही बीस हज़ार प्लस करता है, जैसे ही बीस हज़ार प्लस करता है तो उसको कितना मिल जाता है? बोले सर एक परसेंट बोनस मिल जाता है। किसका एक परसेंट बोनस? बोले बीस हज़ार का। बीस हज़ार का एक परसेंट निकालना नहीं आता सर? बिल्कुल आता है। बीस हज़ार का एक परसेंट कितना? बोले सर एक परसेंट कितना हो गया, दो सौ रुपये। यानी दो सौ रुपये उसको क्या मिल गए, उसकी जेब में जाएंगे। अब क्या कर रहा है भैया, एक चीज़ बताना, नौ परसेंट प्लस एक परसेंट कितना हो गया सर, ये दस परसेंट। ये दस परसेंट कौन है भैया, ये है उस सेल्समैन की इनकम। टोटल जो सेल्स होती है वो कितनी होती है हमेशा, आप बोले सर सौ परसेंट होती है, ठीक है।
इसमें से 10% तो उसकी इनकम आ गई, तो बाकी का 90% क्या बचा, सेल्स बची क्या? सर बिल्कुल बची। क्या 90% की वैल्यू तिरसठ हज़ार दो सौ है क्या? आप चीख के बोलना नहीं, नहीं है। क्यों नहीं है भैया? क्योंकि जैसे ही उसको पता लगा कि भाई दो सौ रुपये मेरा बोनस है, वो तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये जमा कराने जा रहा था, उसमें से दो सौ रुपये उसने क्या ले लिए, अपनी जेब में रख लिए। तो भैया उसने कितने रुपए जमा कराए, आप फटाफट से अब चीख के बोलना भैया, उसने रुपए जमा कराए भैया तिरसठ हज़ार। कितने रुपए जमा कराए? तिरसठ हज़ार, यानी 90% की वैल्यू तिरसठ हज़ार है, तो भैया एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, फटाफट से बोलोगे सर सात सौ आ गई। आपसे क्या पूछा है, टोटल बिक्री ज्ञात करो। टोटल बिक्री कितनी है, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी आप लोग सर, ये आ जाएगी सत्तर हज़ार। सत्तर हज़ार यानी टोटल सेल्स कितनी है, सत्तर हज़ार। Option number C is the correct answer. क्या मेरी भावनाओं को आप समझ गए जो मैं आपको समझाना चाह रहा था? आप लोग सर एकदम समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए साहब देखो क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपसे बोल रहा है राम की इनकम वन लाख से बढ़कर एक्स रुपीज हो गई, ठीक है, तथा आयकर की दर पहले से 37.5% कम हो गई, परंतु राम द्वारा दिया गया आयकर उतना ही रहता है, आयकर की दरों का अंतर 9% है, तो एक्स का मान क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई साहब। मैंने कहा ना क्वेश्चंस के लेवल एकदम धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं आपके द्वारा, मतलब आपके लिए मैंने ऐसे सेटअप किया है पूरा सिस्टम को कि भैया आपको किसी तरह से कोई दिक्कत नहीं आने दूंगा। मतलब कैसा भी क्वेश्चन आएगा ना आपको ऐसा लगेगा कि क्वेश्चन देखा देखा सा लग रहा है। चलो साहब आपसे बोल रखा है कि भैया सबसे पहले हमें एक चीज़ समझ में आ गई, 37.5% की वैल्यू कितनी होती है, थ्री बाई एट, यानी पहले उसकी जो रेट थी टैक्स की वो कितनी थी सर, एट थी, अब तीन कम हो गई यानी कितनी हो गई, फाइव हो गई। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या सर? कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आपको बोला रखा परंतु राम द्वारा दिया गया आयकर उतना ही रहता है, आयकर की दरों का अंतर नौ परसेंट है। देखो हमारे अकॉर्डिंग कितना डिफरेंस आया सर, थ्री थ्री यूनिट का आया ना हमारे अकॉर्डिंग, और इसकी वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है, नाइन परसेंट दे रखी है, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री परसेंट आ गई। तो सबसे पहले हमें रेट पता हो, भैया रेट हमने पता कर ली, वन यूनिट की वैल्यू कितनी है, थ्री परसेंट है, तो एट यूनिट की वैल्यू कितनी होगी सर, ट्वेंटी फोर परसेंट हो गई। मैंने कहा एकदम बढ़िया बात है। और फाइव यूनिट की वैल्यू कितनी है सर, फिफ्टीन परसेंट हो गई। मैंने कहा एकदम अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा क्वेश्चन अगर आपने ऐसे इससे पहले नहीं देखा हुआ है तो भाई ये क्वेश्चन आपसे सॉल्व होगा नहीं। चलो सब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, देखो ध्यान से, ये 24% है, ये 15% है। अब मुझे बताओ कि भाई पहले कितने उसकी इनकम कितनी थी, एक लाख रुपए थी, पहले कितनी थी, वन लाख रुपीस थी। बोले सर अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। एक लाख पर वो 24% टैक्स देता था, अब उसकी इनकम कितनी होगी सर, एक्स से इंक्रीज हो गई, यानी एक्स बढ़ गई। अब पता नहीं कितनी है भैया, एक्स बढ़ गई, ठीक है। और अब भी टैक्स क्या है, सेम है, पहले भी इतना देता था, अब भी उतना दे रहा है, तो भैया दोनों के टैक्स क्या है आपके इक्वल हैं। अब तो कुछ भी नहीं करना, देखो परसेंट से परसेंट कट गया भैया, ये आठ बार, ये कितनी बार, पाँच बार, पाँच से काटो कितनी बार, बोले सर ये गया दो सौ बार, ठीक है, दो हज़ार बार, यानी कितना हो जाएगा भाई साहब, ये हो जाएगा वन सिक्सटी, इधर जीरो लगा दो भैया, एक लाख साठ हज़ार, ये आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा भाई साहब। और आपसे पूछा आप उसकी कितनी इनकम है, बोले सर एक लाख साठ हज़ार उसकी इनकम है। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है।
मजे की बात और बता दूं, यहाँ पर क्या होगा, जो आपने डिफरेंस लिया ना, ये आपको लेने की जरूरत नहीं थी क्योंकि कट ही रहा है। तो यहाँ देखो रेट कितनी है, आठ और पाँच, पहले भी आठ और पाँच आई थी ना, अब भी उतनी आने वाली है। तो ये काटना है अपने को, वैसे भी कट जाएगा तो भैया पहले ही काट लेते, लेकिन मैंने आपको पूरा समझा दिया, यही इस क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व करना है। बात क्लियर है? तो बढ़ते हैं भैया आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, एक और जबरदस्त सा क्वेश्चन। क्वेश्चन भाई साहब आपको बोल रहे हैं कि राम को पहले अर्जित पैंतालीस सौ रुपये पर ट्वेंटी परसेंट टैक्स देना पड़ता है, बहुत अच्छी बात है। फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव हंड्रेड और पचहत्तर सौ के बीच अर्जित की गई राशि पर टैक्स थर्टी परसेंट है, यानी पैंतालीस सौ से और पचहत्तर सौ के बीच का जो आपकी अर्जित राशि है ना, उस पर उसको कितना टैक्स देना पड़ता है, थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ता है। यदि उसने अपनी इनकम का twenty three point three three percent tax के रूप में दिया तो उसके आपसे पूछ रहा है इनकम क्या है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई साहब, जबरदस्त क्वेश्चन है। देखो साहब ध्यान से, ये आपको बोल रखा है कि ये बीस परसेंट कब दे रहा है, ये बीस परसेंट कब दे रहा है, उसको पता है कि भैया forty five thousand, forty five hundred पर कितना दे रहा है, ट्वेंटी परसेंट फिक्स है ना। बोले सर एकदम फिक्स है, यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड अगर रुपीज़ वो कमा रहा है तो ट्वेंटी परसेंट का टैक्स दे रहा है। दूसरी कंडीशन क्या है, फोर्टी फाइव हंड्रेड से सेवेंटी फाइव हंड्रेड के बीच में कितना टैक्स दे रहा है सर, थर्टी परसेंट टैक्स दे रहा है। मैंने कहा एकदम अच्छी बात है। और उसने टैक्स कितना दिया है, twenty three point three three percent. एक चीज़ समझना, ध्यान से देखना, यहाँ टैक्स कितना है सर ट्वेंटी परसेंट, यहाँ कितना है सर तीस परसेंट, और ओवरऑल टैक्स कितना दे रहा है ट्वेंटी थ्री पॉइंट थ्री three percent. क्या आपको कुछ नजर आ रहा है क्या ये जो टैक्स है ना ओवरऑल टैक्स, ये किस किस के बीच में, ट्वेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट के बीच में, यानी आपका क्या है भैया ये मिक्सर हो गया। क्या, कितने परसेंट का हो गया, ट्वेंटी थ्री पॉइंट थ्री three percent का। इसको मैं ऐसे लिख दूँ क्या आप सर एकदम ऐसे लिख दो। ये क्वेश्चन किसका बन गया, मिक्सचर एंड एलिगेशन का। मिक्सचर एलिगेशन की एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है भाई साहब कि यहाँ पे बड़े में से छोटा एक बार माइनस होता है, एक बार छोटे में से बड़ा माइनस होता है। दोनों तरफ बड़े में से छोटा, या तो एक बार यहाँ ये बड़ा होगा या एक बार यहाँ बड़ा होगा। देखो ध्यान से, थर्टी बड़ा है किससे, ट्वेंटी थ्री से, तो एक बार इसको माइनस कर देंगे। ट्वेंटी थ्री बड़ा है किसमें, ट्वेंटी परसेंट से, तो इसमें से एक बार इसको माइनस कर देंगे। ये मिक्सचर एलिगेशन की प्रॉपर्टी होती है, वहाँ आप डिटेल से पढ़ेंगे, अभी के लिए इतना देख लेना, ठीक है। बोलो सर एकदम बढ़िया। यहाँ कितना बचा, आप बोलो सर थर्टी परसेंट में से twenty three whole one by three percent minus करेंगे, कितना बचेगा, आप बोलो sir six two whole six whole two by three percent बचेगा। यहाँ कितना बचेगा भाई साहब, यहाँ बचेगा three whole one by three percent. बोले सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा इधर कितना हो गया ओवरऑल ट्वेंटी बाई थ्री परसेंट, मैंने कहा एकदम बढ़िया। यहाँ कितना हो गया टेन बाई थ्री परसेंट, मैंने कहा बहुत ही ज़्यादा अच्छा। लो साहब ये कट गया सर, कट गया, कितना बन गया वो sir two ratio one, two ratio one. ये टू क्या बता रहा है, ये टू बता रहा है भैया पैंतालीस सौ को, ठीक है। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पैंतालीस को, फिक्स है। और ये आपका वन है, किसको डिपेंड कर रहा है भैया, पैंतालीस सौ से पचहत्तर सौ के बीच को। तो मुझे बताओ कि टू यूनिट की वैल्यू कितनी है, देखो इस टू यूनिट की वैल्यू कितनी है फोर्टी फाइव, और ये जीरो जीरो चिपका दिए, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो ध्यान से टू, इधर कितना हो जाएगा टू, इधर बाईस सौ पचास, तो वन यूनिट की वैल्यू इतनी आ गई। अब आपसे पूछा है भैया टोटल इनकम कितनी है उसकी, देखो वन यूनिट की वैल्यू हमें निकालनी थी जो हमने निकाल दी, टू यूनिट की हमें पता है पैंतालीस सौ, वन यूनिट और ऐड कर देंगे, यही तो आपकी टोटल इनकम दे रहा है भैया, कितना बाईस सौ पचास ऐड कर दो भाई साहब, कितना आ गया आप लोग से इधर आ गया जीरो पाँच सात, इधर कितना आ गया सिक्स सेवन फाइव जीरो, कहाँ नजर आ रहा है ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रहा है। और यही हमारे इस क्वेश्चन का क्या है एकदम करेक्ट आंसर है। बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। तो भाई उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास आपको ज़बरदस्त लगी होगी। बेहतरीन से क्वेश्चंस अपन ने किए हैं। कल कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ आपसे वापस से मुलाकात करेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।